श्री कृष्ण राधे राधे। भगवान श्री कृष्ण अपने मुकुट में morpankh लगाते थे, इस कारण से कृष्ण भगवान को मोर मुकुटधारी भी कहा जाता है। लेकिन रामचंद्र, जो कृष्ण की तरह ही विष्णु भगवान के अवतार माने जाते हैं, mor mukut नहीं धारण करते थे। शास्त्रों के अनुसार विष्णु भगवान की अब तक दस अवतार हो चुके हैं, मगर कृष्ण के अलावा किसी अन्य ने mor mukut नहीं धारण किया। माता यशोदा भी अपने कान्हा को बचपन से ही सिर पर एक morpankh लगाकर सजाती थी। सभी लोग लड्डू गोपाल की सेवा करते हैं, उनका श्रृंगार करते हैं, उन्हें morpankh से सजाते हैं। पर क्या ये जानते हैं कि shri krishna mor Pankh क्यों धारण करते हैं? shri krishna को इतना morpankh क्यों पसंद है कि वो अपने मुकुट में सदैव morpankh को सजाए रखते हैं? morpankh लगाने को लेकर कई कहानियां हैं जो कि आज की इस video में हम जानेंगे। पहली कहानी के अनुसार एक बार shri krishna की बांसुरी पर राधा नृत्य कर रही थी, तभी उनके साथ महल में मोर भी नाचने लगे। इस दौरान एक मोर का पंख नीचे गिर गया। तब shri krishna ने इसे अपने माथे पर सजा लिया। morpankh को उन्होंने राधा के प्रेम के प्रतीक के रूप में माना, इसलिए कृष्ण के सिर पर morpankh सजा होता है। दूसरी कहानी के अनुसार shri krishna अपने मित्र और शत्रु में तुलना नहीं करते। shri krishna के भाई बलराम शेषनाग के अवतार थे। मोर और नाग एक दूसरे के दुश्मन हैं, लेकिन कृष्ण जी के माथे पर लगा morpankh यह संदेश देता है कि वह शत्रु को भी विशेष स्थान देते हैं। मोर और सांप की दुश्मनी है, यही वजह है कि काल सर्प योग में morpankh को साथ रखने की सलाह दी जाती है। मान्यता है कि shri krishna पर भी काल सर्प योग था। काल सर्प दोष का प्रभाव कम करने के लिए भी भगवान श्री कृष्ण morpankh को सदा साथ रखते थे। तीसरी कथा के अनुसार shri krishna के morpankh धारण करने के पीछे एक प्रचलित कहानी है कि मोर ही सिर्फ ऐसा पंछी है जो जीवन भर ब्रह्मचार्य रहता है। ऐसा कहा जाता है कि मादा मोर नर मोर के आंसू पीकर गर्भ धारण करती है। इस प्रकार shri krishna ऐसे पवित्र पक्षी के पंख को अपने माथे पर सजाते हैं। चौथी कथा के अनुसार shri krishna जब नंदगांव में रहते थे तो दूसरे ग्वालों के साथ जंगल में गाय चराने जाया करते थे। उस समय मोर उनके चारों ओर अपने पंख फैलाकर नाचा करते थे। तब से ही shri krishna जी को गाय और मोरों के पंख से लगाव हो गया था। तो ये है भगवान श्री कृष्ण के morpankh धारण करने की प्रसिद्ध कहानियाँ। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताएं, और video पसंद आया हो तो video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मेरे चैनल पर आने के लिए आप सबका धन्यवाद। मोर मुकुटधारी श्री कृष्ण की जय, बंसी बजवैया की जय।